मेरे चैनल में आप लोगों का स्वागत है। मैं आप लोगों को आज Fan के पाँच तथ्य के बारे में बताऊंगा। कृपया करके वीडियो को पूरा देखें। पहला नंबर, बारिश के मौसम के समय Fan और भी जितने इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट हैं सभी को ऑफ रखें, ताकि उस समय वो सब इक्विपमेंट ख़राब ना हो, क्योंकि बारिश के समय में lightning में हाई वोल्टेज होता है, जो हाई वोल्टेज तारों के ज़रिए आपके इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट में जाकर इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट को ख़राब कर देती है। इसलिए Fan समेत सभी इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट को ऑफ रखें जो ज़रूरत ना हो। Fan की दूसरी बात, Fan को स्टार्ट करने ऑन करने से पहले रेगुलेटर को लो स्पीड पर कर लें, फिर Fan को ऑन करें। फिर आपको ज़रूरत हो तो पाँच छः सेकंड बाद रेगुलेटर को हाई स्पीड पर ले जाएं और हाई स्पीड पर कर लें Fan को। इसके पीछे का कारण है, मोटर को हमेशा लो वोल्टेज पर ऑन करना चाहिए, वो भी स्टार्टर की मदद से। ऐसा करने पर मोटर का वाइंडिंग डैमेज नहीं होता, क्योंकि वो वोल्ट करंट को कम कर देती है। पर हमारे Fan में कोई रेगुलेटर नहीं होता। रेगुलेटर के बदले हम स्टार्टर को लो स्पीड पर ले जाकर स्टार्टर की तरह यूज कर सकते हैं। फिर स्टार्टर को हाई स्पीड पर ले जाएंगे धीरे से। ऐसे हम अपने Fan को, ceiling fan हो, टेबल Fan हो, उसका आयु बढ़ा सकते हैं। Fan की तीसरी रोचक बातें, Fan यदि लो स्पीड पर घूम रही है तब इसका मतलब है Fan में जो कैपेसिटर लगा होता है वो ख़राब हो चुका है। अब हम लोग को करना क्या है, Fan अब नया कैपेसिटर ला करके पुराने वाले कैपेसिटर को खोलकर नया कैपेसिटर लगा देना है। अब अब Fan को स्टार्ट जब करेंगे तब देखेंगे Fan हाई स्पीड पर घूम रही है। Fan की तीसरी रोचक बातें, Fan का जो blade होता है वो थोड़ा सा झुका हुआ होता है एक तरफ। इसके पीछे का कारण है, जब Fan घूमती है तब वह हवा को आगे की ओर ढकेलता है उस झुकाव के कारण। अगर झुका हुआ न हो तो Fan घूमेगी तो ज़रूर पर हवा नहीं देगी, इसलिए वो झुका हुआ होता है। उसका झुकाव का एंगल होता है पंद्रह डिग्री।
Fan की पांचवी रोचक बातें, जो रेगुलेटर होता है Fan में, वो रेगुलेटर Fan के साथ सीरीज में लगा होता है, ताकि Fan में जाने वाला करंट को कम ज़्यादा करके Fan को स्पीड को कम ज़्यादा कर सकें। यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और लाइक ज़रूर।